हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका Aaj Ki Tazaa Khabar में। आज है ट्वेल्थ ऑफ जून और ये न्यूज़ एनालिसिस वाला वीडियो है जिसमें हम लोग हिंदू के आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। तो आज थोड़ा ज़्यादा लेट हो गया, मैं आपको रीज़न बताता हूँ क्या हुआ है आज। तो यह एक इंजर्ड चिड़िया आ गई मेरे घर गेट के पास में और ये काफ़ी मतलब इंजर्ड ही लग रही थी और काफ़ी आवाज़ भी कर रही थी। तो इस कारण से मतलब मेरे पास और कोई चारा नहीं बचा। मैंने सोचा अपने साइड से कि जितना मैं इसकी हेल्प कर सकता हूँ, तो पानी वगैरह तो दिया मैंने और उसके बाद मैंने फिर ये एक कार्डबोर्ड टाइप का लगा दिया है जिसमें मैंने कुछ खाने पीने का सामान और एटलीस्ट पानी वगैरह तो दे दिया है। तो अभी के लिए तो ठीक है और आराम कर रही है ये, और मेरे ख्याल से हल्की सी इंजरी है तो शायद हो सकता है कि एक दिन आराम करे, एक दो दिन आराम करे तो शायद ये ठीक हो जाए। नहीं तो फिर वही है कि आप या तो किसी वेट के पास ले जाना पड़ेगा, नहीं तो फिर किन्हीं को कॉल करके बुलाना पड़ेगा जिससे एटलीस्ट इसको हम लोग सही से मतलब ऑब्वियसली मरे ना, सबसे पहला तो यही चीज़ रहेगा, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा दुख हो जाएगा अगर ये इसकी मतलब इसकी डेथ अगर हो जाएगी तो। तो अपने साइड से कोशिश कर रहा हूँ मैं कि अगर जल्दी से सॉर्ट आउट हो जाए। आप लोग भी वही है कि आप लोग भी प्रे कर सकते हैं कि जल्दी से ये ठीक हो जाए तो अच्छा रहेगा। तो अब चूँकि अब ये पेट की तरह हो गई तो पेट तो नहीं बोलेंगे, मतलब ऑब्वियसली घर पे आई है तो एटलीस्ट इसके, इसके लिए एक नाम की ज़रूरत है। तो नाम आप कमेंट सेक्शन में बताइए अगर हो सके तो। पर अभी के लिए मैं, मैंने क्या नाम रखा है, जैसे मेरे पास बिल्ली है उसका नाम म्यू है, तो इसका नाम मैंने योगी जी से पूछा और योगी जी ने बताया है कि आज से तुम्हारा नाम चीची, ठीक है, तो उसका नाम अभी मैंने चीची रखा हुआ है और बा-, बाकी बाद में देखते हैं। तो चलिए अब एडिटोरियल जो सॉरी आर्टिकल एनालिसिस को शुरू करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला आर्टिकल है वो यहाँ हम देख सकते हैं कि slum population most at risk, और ये किन्होंने बोला है तो आईसीएमआर ने बोला। आईसीएमआर क्या है तो Indian Council of Medical Research, जिसको आईसीएमआर बोलते हैं, और इन्होंने एक पहला फर्स्ट सेरो सर्वे करवाया था ऑन कोविड नाइन्टीन स्प्रेड, और इसी स्प्रेड के इसी जो सर्वे है इसके बेसिस पे इसका एक रिपोर्ट आया है, इसी के बेसिस पे इन्होंने बताया है बहुत सारी चीज़ें। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो ये सेरोलॉजिकल सर्वे जो करवाया इन्होंने 83 डिस्ट्रिक्ट्स में करवाया, और यहाँ पे इन्होंने एक तरह से chosen based on zero low medium high COVID nineteen case incidences, तो इसके बेसिस पे इन्होंने डिसाइड किया, और जो यहाँ पे रिजल्ट आया है उसको मैं आपको एक बार बता देता हूँ। तो सर्वे की फाइंडिंग्स के हिसाब से 0.73% जो पॉपुलेशन है यहाँ पे बताया जा रहा है कि हर डिस्ट्रिक्ट में ऐसा पाया है, जो 83 डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पाया गया है कि evidence of past exposure to SARS C O V two है, ठीक है। इसके अलावा बोला जा रहा है कि अर्बन एरियाज में zero point, one point zero nine times जो है वो हायर पॉसिबिलिटी है, हायर रिस्क है in comparison to rural areas, और अगर आप इसको अर्बन स्लम्स में देखोगे तो 1.89 टाइम्स हो जाता है। उसके बाद इन्फेक्शन फैटेलिटी रेट जो बताया गया है इन, इन डिस्ट्रिक्ट्स में 83 डिस्ट्रिक्ट्स में उसको 0.08% बताया गया है, और यह भी बोला गया है कि लॉकडाउन और कंटेनमेंट जो एक तरह से अभी एम्प्लॉय किया गया था तो इसके हिसाब से देखा गया है कि इसको सक्सेसफुल माना गया है, और इसका बेनिफिट क्या मिला है कि हम लोग डिजीज़ के स्प्रेड को काफ़ी ज़्यादा स्लो रख पाए हैं। अब आगे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आईसीएमआर ने यह भी असर्ट किया है कि कंट्री में there is no community transmission phase, मतलब कम्युनिटी ट्रांसमिशन फेज में गया ही नहीं है हमारी कंट्री। तो ये हो गया पहला न्यूज़ हमारा। अब, अब नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं।
तो नेक्स्ट आर्टिकल में आप देखोगे तो यहाँ पे इकोनॉमिक्स के ऊपर में है economic recovery path still uncertain, और ये किन्होंने बोला है तो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं जो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, उन्होंने बोला है यह। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं बेसिकली इनका क्या कहना है कि इनका मानना था कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो मतलब एक तरह से हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, तो इनका मानना था second half of the year में एक तरह से होगा क्या कि काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होगा और वी शेप्ड रिकवरी होगी। पर इस अभी अगर आप देखा जाए तो ये वी शेप्ड रिकवरी इन्होंने बोला है कि यह काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन हो गया है और अब माना जा रहा है कि यह जो रिकवरी है यह पॉसिबिलिटी है कि सेकेंड हाफ में हो, नहीं तो हो सकता है कि यह नेक्स्ट ईयर होगा। तो यह यहाँ पे इस बेसिस पे ही हम कह सकते हैं कि हो सकता है कि जो हमारी इकोनॉमी की रिकवरी है वो एक साल डिले हो जाए। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। इसके बाद जो न्यूज़ है वो ऑब्वियसली रैंकिंग के ऊपर में है और हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि एक दिन मतलब वेडनेसडे को ये Q S world university ranking आया था, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि आई I S C और आई आई टीज़ जो हैं जितने भी मोस्ट हैं उनका जो रैंकिंग है वो काफ़ी नीचे जा चुका है। और हम लोगों ने कल भी न्यूज़ में देखा था कि आ, मतलब जो नैक के वो हैं चेयरमैन हैं, उन्होंने ये बताया कि आ, जो, जो भी असेसमेंट के लिए जो पैरामीटर्स यूज़ होते हैं वो थोड़ा अलग टाइप का है, इस कारण से ऐसा सीन है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि ये जो N I R F, N I R F का फुल फॉर्म क्या है, तो नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क, ठीक है। अब ये क्या करता है, क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग के बाद में एक दिन बाद ही आया है, रिलीज हुआ है। तो इसमें कौन सी कौन सी फाइंडिंग्स हुई हैं इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो पहली टॉप थ्री रैंक्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं वो है I I S C, J N U और बी एच यू, ठीक है। और इसके अलावा आप देखोगे तो आई I S C जो बेंगलुरु है वो सेकंड पोजीशन पे है इन टर्म्स ऑफ कॉलेज, और आई I T Delhi third है। टॉप पे कौन है, तो आई I T Madras जो है वो टॉप इंस्टीट्यूशन आप कह सकते हो। इसके अलावा आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे कि जो थ्री टॉप रैंक्ड कॉलेजेस हैं या कौन से कौन से हैं, तो मिरांडा हाउस हो गया, लेडी श्रीराम कॉलेज हो गया और फॉर वुमेन, और इसके बाद हिंदू कॉलेज हो गया। तो ये सारे पार्ट जो हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप थोड़ा बहुत ध्यान में रखोगे, क्योंकि रैंकिंग वगैरह कहीं कहीं पूछ लेते हैं, तो जो वनडे एग्जामिनेशन है, जैसे अब यूपीपीएससी आने वाला है, तो उस केस में आपको ये रैंकिंग्स वगैरह थोड़ा ध्यान में रखना पड़ेगा। तो अब नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारा है कि efforts on to resolve LAC situation at the earliest, और ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो हमारे सेक्रेटरी हैं उन्होंने यह चीज़ बताई है, ठीक है। अब यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि इंडिया चाइना जो है वो एक तरह से मेंटेन कर रहे हैं मिलिट्री डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट्स और बातचीत चली रही है। और हम लोग ऑलरेडी जान, कल हम लोग ने देखा था कि किस तरह से अकॉर्ड के अकॉर्ड भी बनाने बनाई जा रहा है और पार्शियल डिसएंगेजमेंट ऑलरेडी हो चुका है बहुत एक दो जगहों पर। तो यहाँ पे चीज़ है बस वही है कि पैंगोंग सो लेक जो है वो लद्दाख में, उसके ऊपर अगर जल्दी से सॉर्ट आउट हो जाए, क्योंकि वहाँ पर ही सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वहीं पर हो गई हुई है। इसके अलावा अब आप देखते हैं कि आगे क्या डेवलपमेंट होते हैं और यहाँ पे हो क्या रहा है कि वही इंडिया और चाइना जो है काफ़ी अच्छे तरीके से और काफ़ी मतलब मच्योरली इस पर्टिकुलर जो स्टैंड ऑफ है इसको टैकल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आप वही है कि अब चूंकि इंडिया और चाइना का तो हम लोगों ने डेवलप देख लिया एक तरह से जो जो भी डेवलपमेंट हुआ है, तो अब हम लोग इंडिया और नेपाल में देखते हैं। तो इंडिया और नेपाल का क्या है यहाँ पे प्रॉब्लम कि India reiterates civilization and cultural ties with Nepal. तो नेपाल के साथ एक तरह से इन्होंने रीट्रेट किया है, तो आखिर ये रीट्रेट करने की ज़रूरत क्या पड़ी है? तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं हो क्या रहा है यहाँ पे कि नेपाल जो है वो प्रिपेयर कर रहा है सैटरडे को कि वो जो नया मैप उन्होंने बनाया है कालापानी टेरिटोरियल डिस्प्यूट से रिलेटेड, उसको वो वोट करने वाले हैं, ठीक है। और वोट करने के बाद होगा क्या कि यह जो वोट होगा इसको सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगा और इससे एक लेजिस्लेटिव सपोर्ट मिल जाएगा जो भी नया मैप है, ठीक है। अब यहाँ पे इंडिया ने हुआ क्या है कि अभी हाल फिलहाल में हम जो चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के, तो उन्होंने ये बहुत बड़े मतलब एक स्टर्न वार्निंग दे दी कि अगर आपने ये नेपाल को कि अगर आपने ये चीज़ की तो आपको मतलब लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस झेलना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली हम लोग जानते हैं कि अगर आप देखोगे तो मतलब यूपी के पास में ही है, एक तरह से वो लाई कर रहा है, यूपी के पास में लाई करता है, यूपी में लाई लाई करता है, ठीक है। उत्तराखंड का है वो एरिया पिथौरागढ़, तो उसको भी आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि काला पानी अगर उसी में टेरिटरी में आता है तो आप कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा। तो यहाँ पे वो चीज़ हो गई बात। तो फिर इसके बाद वही इंडिया जो है वो एक तरह से मतलब यहाँ पे सॉफ्ट पावर अपना यूज़ करने की कोशिश कर रहा है और बोल रहा है कि वो डीपली वैल्यू करता है जो भी सिविलाइजेशनल, कल्चरल और फ्रेंडली रिलेशन है नेपाल के साथ, और ऑब्वियसली इन लोगों को एमिकेबली एक तरह से टेबल पर आकर डिसाइड करना चाहिए और डिसीजन लेना चाहिए। तो अब देखते हैं आगे फ्यूचर में क्या होता है। मतलब ऑब्वियसली अब कल कल वोटिंग है तो कल पता चलेगा इसका कि क्या फाइनल हुआ। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे पीएम मोदी हैं उन्होंने बोला है कि time to make bold decisions, और इसके बाद इन्होंने रीइटरेट किया है कि सेल्फ रिलायंट इंडिया को एक तरह से कि यह आत्मनिर्भर भारत बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उन्होंने यह बोला है कि कोविड नाइन्टीन पैंडमिक जो है इसको एक अपॉर्चुनिटी में बदलने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, तो ऑब्वियसली इन्होंने रीइटरेट किया है कि जो भी अब करंट क्राइसिस फे-, फेस कर रहे हैं इंडियंस उसको सेल्फ रिलायंट बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। और इसके अलावा बोला है इन्होंने कि अभी ज़रूरत है कि हमें बोल्ड डिसीजंस लेने की और साथ के साथ इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाने की, जिससे जो globally competitive domestic supply chain है उसमें हमारा भागीदारी बढ़ पाए और साथ के साथ जो भी कंजर्वेटिव अप्रोच है उसको हम लोग अवॉइड करें। अब यहाँ पे self reliant India that is Atmanirbhar Bharat का यहाँ पे इन्होंने बताया है इसका मीनिंग क्या होता है। तो ये जो कैंपेन है it simply means कि India should minimise its dependence on other countries. तो दूसरे कंट्रीज के ऊपर में या डिपेंडेंस को खत्म करना, that is called Atmanirbhar Bharat, ठीक है। इसी को सेल्फ रिलायंट इंडिया कैंपेन भी बोलते हैं। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि अगर आप देखोगे तो टाइम टू टाइम ऐसी ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होती है और ब-, बड़ी क्राइसिस के साथ ही हमारे पास बड़ी लर्निंग भी होती है और उसके हिसाब से फिर हम लोग नई लर्निंग के साथ हम लोग आगे भी बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इनका इतना ही कहना था और ये काफ़ी अच्छा एक तरह से आप कह सकते हो कि मतलब, अ, मोटिवेटिंग टाइप का एक, अ, इनके साइड से, अब हमारे प्रधानमंत्री के साइड से एक मैसेज आया है। अब यहाँ पे इन्होंने ये भी चीज़ बोली है कि इंडिया को अभी ज़रूरत है कि, अ, इकोनॉमी को, यहाँ का जो इकोनॉमी है उसको कमांड एंड कंट्रोल मोड से निकाल कर प्लग एंड प्ले मोड में डालने की ज़रूरत है। तो ये भी एक अच्छा खासा टर्म है, आप इसको भी मेंस, अब जो भी मेंस राइटिंग होगा आंसर राइटिंग उसमें इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो अब नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। तो नेक्स्ट आर्टिकल हमारा एच सी क्यू से रिलेटेड है और यहाँ पे बोला गया है कि India removes export ban on H C Q. तो जो भी हम, हमारा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन है इस पे से बैन हट गया है और अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अब हम लोग ऑब्वियसली बाहर की कंट्रीज को यह सप्लाई कर सकते हैं। पर यहाँ पे ये बोला गया है कि फर्म को जो है वो ट्वेंटी परसेंट जो सप्लाई है ऑफ their production वो डोमेस्टिक मार्केट को देना ही पड़ेगा और यह मिनिस्टर ने बोला है। तो मिनिस्टर कौन बोलेंगे, तो ऑब्वियसली हम जो मिनिस्टर होंगे, minister of union minister of chemicals and fertiliser. याद रखिएगा ये चीज़, यहाँ पे हेल्थ मिनिस्ट्री से बिल्कुल कंफ्यूज मत करिएगा क्योंकि ये ड्रग्स जो बनाने का काम होता है और फार्मास्यूटिकल बनाने का काम होता है वो minister for chemicals and fertilisers का काम होता है और ये minister, uh, ministry for chemicals and fertiliser हम लोगों ने ऑलरेडी कवर किया हुआ है अपने Government Schemes के सीरीज में। तो अगर आप वो स्कीम नहीं देख रहे हैं, वो सीरीज नहीं देख रहे हैं तो आप प्लीज़ उसको देखना चालू कर दीजिए जल्दी से।
ठीक है, तो अब यहाँ पे इन्होंने इसमें क्या बोला है तो वो थोड़ी बहुत और डिटेल्स देख लेते हैं एच सी के, एच सी क्यू के बारे में। तो यहाँ हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन को हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि इंडिया काफ़ी ज़्यादा अच्छे मात्रा में प्रोड्यूस कर रहा है और, और जो यूएस के प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भी यह बोला है कि यह जो मेडिसिन है यह पोटेंशियल गेम चेंजर हो सकता है in the fight against COVID nineteen pandemic. ठीक है, तो आगे यहाँ पे वही है कि ट्वेंटी परसेंट जो सप्लाई है वो डोमेस्टिक मार्केट में देना ही पड़ेगा। और यहाँ पे जो डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स हैं, और ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए, डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स। तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया है, इन्होंने लिफ्ट कर लिया है बैन को, और यहाँ पे हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन से रिलेटेड जो भी एपीआई है और जो भी फॉर्मुलेशन है अब इसका एक्सपोर्ट किया जा सकता है। और हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि इंडिया जो है वो एक लीडिंग एक्सपोर्टर है जेनेरिक मेडिसिन का अक्रॉस the world. तो इस कारण से हम लोग अब वही है कि अब यहाँ पे देखना है कि इसका कितना फ़ायदा उठा पाते हैं हम लोग और कितने कंट्रीज़ की हम लोग मदद कर पा पाते हैं कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को फाइट करने में। तो इसी के ऊपर में मैंने आज का क्वेश्चन भी दिया है, तो क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो हमारा आज का जो क्वेश्चन है वह है what is, what is hydroxychloroquine, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि why is it in demand. Next point, do you think it is, it is the silver bullet to address the ongoing pandemic, analyse. तो ये ढाई सौ वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। ये थोड़ा ज़्यादा मतलब नॉर्मली वन फिफ्टी वर्ड्स का मैं एक और क्वेश्चन देता हूँ, पर आज का क्वेश्चन ये रहेगा ढाई सौ वर्ड्स का, ठीक है। तो आपको ये आंसर करना है और आपको कब, मतलब ऑब्वियसली इसको ज़रूर अटेम्प्ट करिएगा और आ, आ, आपको अच्छा खासा अंडरस्टैंडिंग भी हो जाएगा इस पर्टिकुलर मेडिसिन से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। अब इस आर्टिकल के आने के कारण आपके पास जो है मेंस के लिए और इवन prelims के लिए एक, एक एडिशनल टॉपिक बढ़ गया है, वो यूनिवर्सल बेसिक इनकम। अब, अब आपको ये तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप दे, अब आप देख लेते हैं इसमें हमारे आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है। तो government considering universal basic income, और ये कौन बोल रहे हैं तो एनएचआरसी बोल रहे हैं। एनएचआरसी क्या होता है तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, और इन्होंने यह बोला है और इन्होंने यूनिफॉर्म किया है कि जो भी United Nation Human Rights Council that is UNHRC को एक तरह से रिकमेंडेशन दिया है कि वो लोग सोच रहे हैं कि सरकार को बोला गया है सेंटर को कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम को एक तरह से अंडर एग्जामिनेशन किया जाए और एक्टिव कंसिडरेशन को लेने की बात कही गई है। अब यहाँ पे यूनिवर्सल बेसिक इनकम आप लोग हम जानते ही हैं कि मतलब, अ, अ, क्राउड ऑफ पीपल को एक तरह से सेम, अ, अमाउंट पे देना और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू, ठीक है, मतलब उनके अकाउंट में सीधा चला जाएगा। तो यहाँ पे और उनको कोई मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऐसा कोई मतलब, अ, आप ये नहीं कर सकते हो कि किसी पर्टिकुलर पर्सन को आप, अ, मतलब बिना सेलेक्ट किए या फिर उनको, अ, एक्सक्लूड कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पे अगर किन्हीं को ज़रूरत होगी तो वो बिना मतलब एक्सक्लूजन किए हुए क-, किया जा सकता है उनको इंक्लूड। हाँ, वही है कि बाद में पॉलिसी किस चीज़ से रिलेटेड बनता है कि वो कौन से बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि किसको मिलेगा किसको नहीं, ये तो फॉर्मुलेशन के बाद ही पता चल पाएगा। अब यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि पुराने इकोनॉमिक सर्वे में भी अब एक तरह से अलग से चैप्टर आया था यूनिवर्सल बेसिक इनकम के लिए, तो वो भी आप ध्यान में रख सकते हैं। साथ के साथ यहाँ पे वही बोला गया है कि अगर आप देखोगे तो, अ, क-, यहाँ पे स्टडी या जो कंटिन्यू करने की ज़रूरत है ज-, जो कि रिलेटेड होगी यूनिवर्सल बेसिक इनकम से कि किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाए जिससे हम लोग पॉवर्टी लेवल को रिड्यूस कर सकें और आने वाले समय में जो भी मतलब जो भी स्टेक होल्डर्स रिलेटेड होंगे उनको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। इसके अलावा वहाँ पे बोल-, यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि एजुकेशन को और भी ज़्यादा एक्सेसिबल बनाने के लिए ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री जो है उनको बोला गया है कि हॉलिस्टिक इंक्लूजन करें उन चिल्ड्रंस का into the draft national economic policy. तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि ड्राफ्ट नेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी अभी तक तो बनी रहा है, तो इसमें और भी चेंजेस लाने की बात कही गई है। और इसके अलावा जो, जो भी वल्नरेबल ग्रुप्स हैं जैसे S T, S T, S T हो गए, एस सीज हो गए, और इन, इनके ऊपर जो एट्रॉसिटीज़ वाला जो एक्ट है 1989 का, इसको भी वहाँ पे बोला है कि इसको जो भी इसके इनएफिशिएंसीज हैं इसको ख़त्म करके सही तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए। तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है लायन सेंसस से रिलेटेड। तो हम लोगों ने लास्ट, लास्ट ईयर, मतलब लास्ट ईयर नहीं, मतलब कल ही, कल ही देखा था, ठीक है। तो येस्टरडे हम लोगों ने देखा था कि लायन सेंसस हुआ था गिर गुजरात का, गिर फॉरेस्ट गुजरात में, और उसमें सिक्स सेवेंटी फोर जो नंबर था लायंस का बताया गया था, जो कि पिछले पाँच सालों में अब मतलब 2015 से 2020 में थर्टी परसेंट अराउंड, मतलब जो एग्जैक्ट फिगर था वो ट्वेंटी नाइन परसेंट था, पर अराउंड थर्टी परसेंट आप बोल सकते हो जो एक तरह से ग्रोथ हुई थी, ठीक है। तो ये हो गया, ये कौन है, ये है सिम्बा और ये है सिम्बा की बीवी, ठीक है। तो आपको टिमोन भी दिखाऊंगा मैं इस, इसी वीडियो में। तो अब चलिए देखते हैं यहाँ पे इस, इस पर्टिकुलर वीडियो में क्या है, सॉरी इस पर्टिकुलर आर्टिकल में क्या है। तो आर्टिकल में हम देख सकते हैं लायन सेंसस मेथड को बोला गया है कि आउटडेटेड है, ये एक एक्सपर्ट ने बोला है, एक वाइल्ड लाइफ बायोलॉजिस्ट ने यह, यह क्लेम किया है। तो यह यहाँ पे बोला गया है कि जो डेथ्स हुए हैं वायरसेस के कारण उसको यहाँ पे रिपोर्ट नहीं किया गया है हमारी सरकार के द्वारा। तो यही चीज़ एक प्रॉब्लमेटिक बात आ गई कि अब सरकार के जो मतलब जो तरीका उन्होंने अपनाया है उसको ही यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बोला जा रहा है कि एक आउटडेटेड मेथोडोलॉजी को यूज़ किया गया है और जो भी ट्रू मोर्टेलिटी है रही है लायंस की बिकॉज ऑफ दैट वायरस, इसको एक तरह से इन्होंने इंक्लूड नहीं किया, और इसी कारण से जो गुजरात गवर्नमेंट का क्लेम है लायन पॉपुलेशन से रिलेटेड वो थोड़ा क्रेडिबिलिटी लूज कर चुका है। अब यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी जान चुके हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी और हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर हैं, इन्होंने ऑलरेडी ट्वीट करके बता दिया है कि इतना सारा ग्रोथ हुआ है। तो अब देखते हैं आगे इसका डेवलपमेंट क्या होता है, कितनी ऑथेंटिसिटी है इस पर्टिकुलर न्यूज़ की, यह आगे पता चल पाएगा। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है वो यूएस से रिलेटेड है। तो यूएस में बताया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन केस का जो टैली है वो टू मिलियन क्रॉस कर चुका है। टू मिलियन मतलब बीस लाख हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर देखोगे आप नंबर ऑफ डेथ्स कितने हैं तो एक लाख बारह हज़ार आठ सौ तैंतीस, तैंतीस। तो यहाँ देख सकते हो आप कितना बड़ा नंबर है, मतलब वही है कि अब वहाँ की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब है। अभी इंडिया की भी हालत खराब है, ऐसा नहीं है कि इंडिया की हालत सुधर चुकी है, इंडिया भी फोर्थ पोजीशन पर चल रहा है, ठीक है। तो ये मैंने आपको शायद दिखाया नहीं, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। जो सबसे पहला आर्टिकल डिस्कस किया था वहाँ पे हम देख सकते हैं कि इंडिया जो है ओवरटेक कर गया है यूके को और अब फोर्थ हाईएस्ट टैली हो चुका है कोविड नाइन्टीन का। तो हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब है इंडिया की अभी, और आगे देखना है कि और भी ज़्यादा हालत ख़राब ना हो। तो हम लोग वापस से आते हैं इस न्यूज़ पे। तो यहाँ पे वही है कि कोविड, कोविड नाइन्टीन में यहाँ पे टू मिलियन क्रॉस कर चुका है यूएसए में। अब देखना है और कि वहाँ पे हालत जो सुधरती है या नहीं सुधरती। अब नेक्स्ट जो आखिरी न्यूज़ हमारा है वो है कि first estimation exercise of Indian gaur in Nilgiris in recent years. तो यह बताया गया है, एस्टिमेशन एक्सरसाइज किया गया है कि कितने इंडियन गौर्स हैं और नीलगिरी एरियाज में है। तो ठीक है, तो आपका काम होगा बताना कमेंट सेक्शन में कि नीलगिरीज जो एरियाज हैं ये कौन से कौन से स्टेट का पार्ट होते हैं, ठीक है। तो आपको मैप का भी ध्यान हो जाएगा और आपको आइडिया भी लग जाएगा कि यह नीलगिरीज कहाँ पे हैं और इसमें कौन से कौन से प-, पा-, मतलब नेशनल पार्क्स भी आते हैं, ये भी आपका बताने का काम रहेगा, ठीक है। तो आपका अच्छा खासा प्रिपरेशन हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं न्यूज़ में, तो यहाँ पे बत-, बोला जा रहा है कि हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन के कारण एक तरह से देखा जाए तो इन एनिमल्स को एक तरह से बहुत बड़ा फैक्टर बन गया है कि इन एनिमल्स को प्रॉक्सिमिटी विथ ह्यूमंस के साथ में जाना पड़ रहा है। तो वही है कि हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि अब ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट कितना ज़्यादा हो रहा है और हम लोग एलिफेंट का डेथ जो हुआ था उनका हम लोग अभी नाम मतलब उनका हम लोग मतलब भुला नहीं पाए हैं अभी तक। तो अभी देखना है आगे कि इस तरह के जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं इसको किस तरह से कंट्रोल किया जाए। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन बहुत बड़ा रीज़न होता है इसके लिए। तो वही है कि ये एस्टिमेशन किया गया, एस्टिमेशन के बेसिस पर ही हम लोग को बहुत सारी चीज़ें आइडिया लग पाई हैं। तो चलिए अब हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो को एक तरह से फिनिश करते हैं। तो मैं वापस से वही सॉरी बोलूँगा आपको कि आज थोड़ा ज़्यादा डिले हो गया, पर वही है कि अब कुछ कर नहीं सकते। अब अगर इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है तो थोड़ी बहुत तो एडजस्ट करना ही पड़ जाता है। सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखिएगा। मुझे पता है बहुत ज़्यादा लेट हो गया है, पर फिर भी मैं अपने अपनी अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है कि आपको सारा कुछ अच्छे तरीके से बता पाऊँ और क्वेश्चन को भी ज़रूर अटैम्प्ट करिएगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे और फिर से मैं आपको वापस से सॉरी बोलता हूँ और I hope जल्दी से चीज़ें ठीक हो जाए ताकि उसको वापस से उड़ते हुए देख देख पाऊँ। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। So stay safe and study hard.